नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
तेज हवाओं और भारी बारिश के साथ झारखंड पहुंचा चक्रवाती तूफान यास। चक्रवाती तूफान यास बुधवार रात पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवाओं और भारी बारिश के साथ झारखंड की सीमा में पहुंच गया है। बता दें, चक्रवात के कारण बृहस्पतिवार दोपहर तक तूफान के चलते कोल्हान इलाके में 90 किलोमीटर प्रति घंटा तक की रफ्तार से तेज हवाएं चलने की आशंका है। चक्रवात के मद्देनजर राज्य में लोगों को अगले 24 घंटे घरों में रहने को ही कहा गया है और कोल्हान प्रमंडल के पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला, पश्चिमी सिंहभूम, बोकारो के अलावा खूंटी एवं पश्चिमी सिंहभूम जिले में निचले क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाने का काम लगातार जारी है। यास चक्रवात कोरोना मरीजों के लिए ज़्यादा घातक। चक्रवाती तूफान यास के कारण मौसम बदलने का असर लोगों के स्वास्थ्य पर भी पड़ सकता है। विशेषज्ञों के अनुसार इस मौसम में कोविड, पोस्ट कोविड के मरीजों के अलावा सामान्य लोगों को भी सावधानी बरतने की जरूरत है। रिम्स मेडिसिन विभाग के एचओडी डॉक्टर जेके मित्रा बताते हैं कि इस मौसम में इन्फ्लुएंजा बढ़ाने की आशंका अधिक होती है। सर्दी खांसी अधिक हो सकती है, जिसके कारण कोरोना मरीजों के संपर्क में आने या रोग प्रतिरोधक क्षमता कम है तो संक्रमित होने की संभावना बढ़ सकती है। कोरोना की तीसरी लहर को लेकर हाई अलर्ट पर राज्य मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि कोरोना की तीसरी लहर को लेकर देश और दुनिया में जो चर्चाएं हो रही है उसे मीडिया एवं अन्य माध्यमों से देख सुनकर राज्य की पूरी मशीनरी को हाई अलर्ट पर रखा गया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि केंद्र सरकार संक्रमण का आकलन करके राज्यों को दिशा निर्देश देती है और फिर राज्य उसके मुताबिक व्यवहार करते हैं, लेकिन इस बार समुद्र में हाथ पैर मारकर किनारे पर आने की कोशिश वह भी कर रहे हैं। मुख्यमंत्री एक टीवी चैनल से बातचीत कर रहे थे। बता दें, उन्होंने कहा कि वह पूरे दिन काम करते हैं और खाली बैठने के आदी नहीं हैं। वैक्सीन की बर्बादी मामले में झारखंड सरकार ने केंद्र सरकार के आंकड़े को गलत बताया। कोविड टीके की बर्बादी के आंकड़े को लेकर केंद्र और झारखंड सरकार आमने सामने है। बता दें, झारखंड सरकार ने इसको लेकर केंद्र सरकार की ओर से जारी आंकड़ों को गलत ठहराया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बुधवार को आंकड़े जारी करते हुए कहा कि झारखंड में सबसे ज़्यादा सैंतीस पॉइंट तीन प्रतिशत टीके की बर्बादी हो रही है। मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार छत्तीसगढ़ में तीस पॉइंट दो प्रतिशत, तमिलनाडु में पंद्रह पॉइंट पाँच प्रतिशत, जम्मू कश्मीर में दस पॉइंट आठ फीसद, मध्य प्रदेश में दस पॉइंट सात प्रतिशत टीके की बर्बादी हो रही है। बता दें, बर्बादी की यह दर राष्ट्रीय औसत छः पॉइंट तीन फीसद से भी अधिक है। मंत्रालय के अनुसार राज्यों को कई बार वैक्सीन क्षय होने की दर एक प्रतिशत से कम रखने के लिए कहा जा रहा है। तीन जून तक बंद रहेगा बसों का परिचालन। राज्य में अंतर्राज्यीय बस सेवा तीन जून की सुबह छः बजे तक पूरी तरह प्रतिबंधित रहेगी। बता दें, राज्य के परिवहन आयुक्त किरण पासी ने बुधवार को इस संबंध में आदेश जारी किया है। परिवहन आयुक्त के आदेश में जिक्र है कि स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को विस्तारित किया गया है। केवल जिला प्रशासन के द्वारा चलाई जा रही बसों का ही परिचालन इस दौरान हो पाएगा।
कोरोना से मौत के आंकड़ों की निष्पक्ष ऑडिट होगी, हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि वह कोरोना से मौत के आंकड़ों का निष्पक्ष ऑडिट कराकर यह जानना चाहते हैं कि क्या सरकारी आंकड़े जमीनी हकीकत से अलग है। इससे सरकार को इस त्रासदी से प्रभावित हर परिवार की पहचान कर उन्हें जरूरी सभी सामाजिक सुरक्षा कार्यक्रम से जोड़कर जीवन सुरक्षित करने में मदद मिलेगी। साथ ही ये आंकड़े सरकार को अपनी स्वास्थ्य सेवा को सुदृढ़ करने, पारदर्शी शासन एवं बेहतर और समावेशी नीतियां बनाने में मदद करेंगे। बता दें, मुख्यमंत्री ने ट्वीट करते हुए आगे कहा है कि हम अपने मृतकों को लवारिस मानकर न तो बहाएंगे और न दफनाएंगे, बल्कि उन्हें उनकी पूरी रीति रिवाज एवं धार्मिक मान्यताओं के अनुरूप सम्मानपूर्वक विदाई देंगे। फीस की मांग के खिलाफ अभिभावक संघ ने दिया धरना। स्कूलों में फीस वृद्धि और फीस के लिए अभिभावकों पर बनाए जा रहे दबाव के विरोध में झारखंड अभिभावक संघ की ओर से चरणबद्ध आंदोलन की शुरुआत बुधवार को हुई। संघ की ओर से वर्चुअल धरना का आयोजन किया गया, जिसके माध्यम से अभिभावकों ने अपनी मांग प्ले कार्ड में लिखी। साथ ही स्लोगन आदि लिखकर अभिभावकों ने भी विरोध दर्ज कराया। बता दें, कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए झारखंड अभिभावक संघ के अध्यक्ष अजय राय ने बताया कि राज्य के विभिन्न स्कूलों द्वारा राज्य सरकार के आदेश के बावजूद इस कोरोना काल में विभिन्न तरह का शुल्क वसूला है। रांची में मोबाइल वैक्सीनेशन की होगी शुरुआत। झारखंड की राजधानी रांची जिलावासियों के लिए अच्छी खबर है। बता दें, अब आप अपने घर के पास कोरोना वैक्सीन का टीका लगा सकते हैं। रांची जिला प्रशासन द्वारा मोबाइल वैक्सीनेशन की शुरुआत की जा रही है। बता दें, 27 मई को स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता इस मोबाइल वैक्सीनेशन की शुरुआत करेंगे। बता दें, रांची के रिहायशी इलाकों में मोबाइल वैक्सीनेशन का लाभ लोगों को मिल सकेगा। इसके लिए कंट्रोल रूम नंबर पचहत्तर छियालीस जीरो दो बयासी इक्कीस पर कॉल कर मोबाइल वैक्सीनेशन का लाभ लिया जा सकता है। राज्य के प्राइमरी, हाई और प्लस टू स्कूल के डिजिटल कंटेंट तैयार करेंगे अड़तीस शिक्षक। राज्य के प्राइमरी, हाई और प्लस टू स्कूलों के अड़तीस शिक्षक डिजिटल कंटेंट तैयार करेंगे। उसके लिए चौदह जिलों के अड़तीस शिक्षकों का चयन किया गया है। बता दें, यह शिक्षक तीस जून तक झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के साथ ऑनलाइन डिजिटल कंटेंट की सामग्री तैयार करेंगे और उसे उपलब्ध कराएंगे। इसके लिए जेसीईआरटी के निदेशक डॉक्टर शैलेश कुमार चौरसिया ने संबंधित चौदह जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी को निर्देश दे दिया है। झारखंड में नौ सौ सतहत्तर नए केस मिले हैं। झारखंड में 26 मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या उनचास सौ दस है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या चौदह हज़ार एक सौ छियानवे है। भारत में दो लाख ग्यारह हज़ार दो सौ पचहत्तर नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या तीन लाख पंद्रह हज़ार दो सौ तिरसठ है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या चौबीस लाख पंद्रह हज़ार सात सौ इकसठ है। भारत में दो लाख बयासी हज़ार नौ सौ चौबीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी चौबीस सौ तीन मरीज स्वस्थ हुए हैं।